SSTP CLASSES में स्वागत है बच्चों, आप सभी कैसे हैं? अभी आप बारहवीं Itihas Chapter 9 Shasak Aur Itivrit:Mughal Darbar का प्रश्न उत्तर पढ़ रहे हैं। आज मैंने बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न लिया है, मुगल अभिजात वर्ग के विशिष्ट अभिलक्षण क्या थे, बादशाह के साथ उनके संबंध किस तरह बने। चूँकि ये दीर्घोत्तरी प्रश्न है इसलिए ज़्यादा पॉइंट होंगे, अथवा अभिजात वर्ग की विशेषताओं का वर्णन करें। पहले समझते हैं अभिजात वर्ग का क्या अर्थ होता है। अभिजात ग्रीक शब्द एरिस्टोक्रेसिया से उत्पन्न हुआ है, जिसका अर्थ सर्वश्रेष्ठ या सबसे अच्छा शासन होता है। अभिजात के प्रकार दो प्रकार होते हैं, एक वंशानुगत और दूसरा सत्तारूढ़। Char Chaman ke lekhak चंद्रभान ब्राह्मण थे, जो कि शाहजहां के दरबार में रहते थे। अकबर की पुत्री का विवाह अम्बेर के राजा भारमल कछवाहा से हुआ, ये भी अभिजात थे। ये जितने भी मैंने बताए बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव है एग्जाम की दृष्टि से और कंपटीशन की दृष्टि से। अब डिटेल से उत्तर देखते हैं बच्चों। हमारा चैनल जरूर लाइक सब्सक्राइब कमेंट करें, अच्छा लगे तो दोस्तों के बीच शेयर करना ना भूलें। मुगल अभिजात वर्ग के विशिष्ट अभिलक्षण इस प्रकार हैं। पहले अभिलक्षण या विशेषता देखते हैं। पॉइंट छोटा छोटा पॉइंट बनाए हैं। पहला है गुण। अभिजात वर्ग वफादार, बहादुर, कर्तव्य निभाने वाला, सम्मान और सेवा के अधिक गुणों को रखने वाला था। दूसरा मालिक। ये सैन्य सफलता, भूमि स्वामित्व, राजनीतिक शक्ति, कुलीन विशेषाधिकार, समृद्ध भाग्य, भव्य घर और संपदा के मालिक थे। तीसरा पॉइंट है विभिन्न जातियों और देशों से। ये चार चमन से लिया गया है विवरण। मुगल अभिजात वर्ग विभिन्न जातियों और देशों से सम्मिलित थे। अरबी, ईरानी, तुर्की, ताजिक, कर्द, ततार, रूसी, अबिसिनिया इत्यादि। अफगान जातियों राणा, राजा, राव, राया अर्थात राठौर, सिसोदिया, कछवाहा, हाड़, गौड़, चौहान, पवार, भादुरिया, सोलंकी, बुंदेला, शेखावत नाम से संबंधित की जाने वाली राजपूत जातियाँ व घक्खर, खोखर, बलूची और अन्य सभी भारतीय जनजातियाँ जो तलवार चलाते थे वह एक हजार एक सौ से सात हजार तक जात के मनसब वाले थे। ये सभी अभिजात होते थे। अगला पॉइंट है बच्चों सुरक्षा। अभिजात वर्ग के प्रतिदिन दो बार सुबह व शाम को सार्वजनिक सभा भवन में भवन में बादशाह के प्रति आत्मनिवेदन करने के कर्तव्य से बंधे होते थे। दिन रात बादशाह और उसके घराने की सुरक्षा की जिम्मेदारी भी उठाते थे। अगला पॉइंट है बच्चों प्रतिष्ठा। अभिजात वर्ग के सदस्यों के लिए शाही सेवा शक्ति, धन तथा उच्चतम प्रतिष्ठा प्राप्त करने का एक जरिया था। अगला पॉइंट है बच्चों वेतन। अभिजात वर्ग के लोगों को उच्च पद पर मिलते थे और एक निश्चित वेतन मिलता था, जिनका वेतन एक हजार या उसके ऊपर जात वाले मनसबदार होते थे वह अभिजात अर्थात उमरा अमीर के बहुवचन कहे जाते थे। अब है कि बादशाह से इनके संबंध किस तरह बने।
पहला पॉइंट है दर्जे और पदों से। सभी सरकारी अधिकारियों के दर्जे और पदों में दो तरह के ओहदे थे। पहला है जात, दूसरा है सवार। जात शाही पदानुक्रम में अधिकारी मनसबदार के पद और वेतन का सूचक था और सवार यह सूचित करता था कि उसे सेवा में कितने घुड़सवार रखना अपेक्षित था। सत्रहवीं शताब्दी में एक हजार या उससे ऊपर जात वाले मनसबदार अभिजात कहलाए। दूसरा पॉइंट है बच्चों सैन्य अभियानों से। अभिजात सैन्य अभियानों में सेनाओं के साथ भाग लेते थे। प्रांतों में वे साम्राज्य के अधिकारियों के रूप में भी कार्य करते थे। प्रत्येक सैनिक कमांडर घुड़सवारों को भर्ती करता था, उन्हें हथियारों आदि से लैस करता था, उन्हें प्रशिक्षण देता था। घुड़सवारी फौज मुगल फौजों का अपरिहार्य अंग थी। घुड़सवार सिपाही शाही निशान से पार्श्व भाग में दागे गए उत्कृष्ट श्रेणी के लिए घोड़े रखते थे। निम्नतम ओहदे के अधिकारियों को छोड़कर बादशाह स्वयं सभी अधिकारियों के ओहदों, पदवियों और आधिकारिक नियुक्तियों के बदलाव का पुनरीक्षण करते थे। अगला पॉइंट है बच्चों, अब किसके शासनकाल में अभिजात का क्या था संबंध या योगदान, वो देखते हैं। अकबर के समय में सौ साठ से आगे भारतीय मूल के दो शासकीय समूह राजपूत और भारतीय भारतीय मुसलमान शाही सेवा में प्रवेश किया। इनमें नियुक्त होने वाला प्रथम व्यक्ति एक राजपूत मुखिया अम्बेर का राजा भारमल कछवाहा था, जिसकी पुत्री से अकबर का विवाह हुआ। शिक्षा और लेखाशास्त्र की ओर झुकाव वाले हिंदू जातियों के सदस्यों को भी पदोन्नत किया गया। इसका एक प्रसिद्ध उदाहरण अकबर के वित्त मंत्री टोडरमल का है, जो खत्री जाति का था। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव है कि अकबर के वित्त मंत्री का क्या नाम है, टोडरमल। मनसब प्रथा की शुरुआत करने वाले अकबर ने अपने अभिजात वर्ग के कुछ लेखों लोगों को शिष्य मुरीद की मुरीद की तरह मानते हुए उनके साथ आध्यात्मिक रिश्ते भी कायम किए। अगला पॉइंट है बच्चों, जहांगीर के काल में। जहांगीर के शासन में ईरानियों को उच्च पद प्राप्त हुए। जहांगीर के राजनीतिक रूप से प्रभावशाली रानी नूर जहां भी ईरानी थी। औरंगजेब के समय में औरंगजेब ने राजपूतों को उच्च पदों पर नियुक्त किया, फिर भी शासन में अधिकारियों के समूह में मराठी अच्छी खासी संख्या में थे। अगला पॉइंट है बच्चों, शाहजहां के समय में। शाहजहां ने अपनी दक्कन नीति को सफल बनाने के लिए जहांगीर के समान मराठों से मदद ली। उसने मराठों को इस वर्ग में महत्वपूर्ण स्थान दिया। शाहजहां के काल में तिब्बत, तुर्की, मिस्र, सीरिया, इराक जैसे देशों के अमीर इसमें शामिल किए गए थे। अगला पॉइंट है शासन का मजबूत भाग। अभिजात वर्ग मुगल वंश के शासन का एक महत्वपूर्ण भाग था। यह अधिकारी वर्ग गुलदस्ते के रूप में कार्य करते थे, जो वफादारी से बादशाह के साथ जुड़े होते थे। यदि अभिजात वर्ग ना होता तो मुगल वंश इतने सफल नहीं होते। प्रशासनिक, न्यायिक, सैनिक, सैनिक आदि व्यवस्था मुगल वंश में अभिजात वर्ग द्वारा संचालित होती थी। इसी वर्ग की सहायता से अकबर के सुलह एक कुल की नीति सफल हुई। इस प्रकार अभिजात और अभिजात की विशेषता और बादशाह से कैसे संबंध थे, पूरा वीडियो हुआ बच्चों।